जैहन दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तों आजकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इνडियन आर्मी और SSE-GD के अंतरगत आने वाली सभी विडियो में आपके लिए सेलیक्ट किया है तो झलिए दोस्तों स्टर्ट केरते हैंँ आजकी वीडियो लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आप से एक रिक्वेश्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल ऐकन को प्रेस जरूर कर लें जिससे आने बाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे तो चलिए दोस्तो श्टाट करते हैं आज की वीडियो कोश्चन नमबर बन है भारती सम्मिदान में समलित नीती निरदेशक तत्मों की प्रेणगा हमें किस सम्मिदान से प्राप्त हुई है तो कोश्चन नमबर बन का सही आंसर है आपसन डी आयरलेंट Q2 है किस प्रधान मंत्री के कारेकाल के दोरान दो-दो उप्रधान मंत्री एक साथ नियुक दूए बहुत important question है दोस्तो और यह जो question है यह relation की भरतिम दोस्तो बहुत बार पूँचा जा चुका है Q2 का सही answer है आपका option C मौरारजी देशाई Q3 है जब राष्टपती अब उप्राष्टपती का पद खाली हो तो भारत के राष्टपती के पद पर कौन होता है बहुत important question है दोस्तो समझने वाला question है और यह जो question है आपके लिए अगर आप किसी भी exam की तयारी नहीं भी कर रहे हैं तब भी आपको पता होना चाहिए आपको पता है कि प्रतियक राज में एक राजिपाल नियुक्त किया जाता है तो यह जो राजिपाल होता है वो किसका प्रतिनिदी होता है options आपके सामने इस प्रकार हैं दोस्तों तो question number 4 का सही answer है option C question number 5 है राजिपाल की नियुक्ति करते है तो जो राजिपाल की नियुक्ति होती है उसकी जो नियुक्ति करता है वो राजिपाल की नियुक्ति करता है लेकिन वो किसकी सला पर करता है तो question number 4, sorry 5 का सही answer है option D, प्रिधानमंत्री next question के तरफ चलने से पहले आप सब्सक्राइब को बता दें कि अगर आप इस video की pdf फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे telegram channel सिवा online classes से डाउनलोड कर सकते हैं तो दोस्तो question number 6 है आपका संग लोग सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है तो question number 6 का सही answer है आपका option D, राष्ट पती question number 7 है राजपाल के लिए नामित प्रिथम फिल्म अवनेत्री कौन थी तो दोस्तों ऐसी कौन सी प्रिथम फिल्म अवनेत्री थी जो की राजपा की सदस्यों चुनी गई थी question number 7 का सही answer है option C, नर्गिस दत question number 8 है प्रिधानमंत्री पत पर सरवादिक समय तक कौन आसेन रहा है प्रिधानमंत्री पत पर कौन सबसे ज़्यादर समय तक अभी तक रह चुका है question number 4 के, sorry, 8 के options आपके सामने आ चुके है तो यहाँ question number 8 का सही answer है option D, जबाहरलाल नहरू question number 9 है किस प्रिधानमंत्री ने एक बार पत से हटने के पसचाद दोबारा पत समभाला था ऐसे कौन सा प्रिधानमंत्री जो एक बार प्रिधानमंत्री बना next election में पत से हट गया और next election में फिर से प्रिधानमंत्री बन गया तो यह दोस्तो question number 9 का सही answer है option c इंद्रा गांधी ठीक है और आज की वीडियो का दोस्तो last question sorry आज मैं question कम डाल पाया क्योंकि कुछ कारण थे time की कमी थी जिसके वज़ाशे मैं आपके लिए पूरी question नहीं दे पाया तो दोस्तो question number 10 है और आज की वीडियो का last question है सबसे कम उम्र में प्रद्रमंत्री पतपर आसेन होने वाले ब्यक्ति है तो question number 10 का सही answer है राजीब गांधी ठीक है तो ये थे दोस्तो 10 question जो की काफी important question थे आपके लिए तो उमीद करते हैं दोस्तो वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे यूट्यूब चैनल सिवा ओनलाइन क्लासेस को सब्सक्राइब जरू करना थेंक फॉर वाचिंग दोस्तो कल फिर में लेंगे एक नई वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार जेंद जबर